है गाईस आज की इस टूट्रियल में हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं बी एमबी फ्री टूल तो इसकी डाउन्लोडिंग में आपको डिस्क्रिप्चन में दे दूँगो वहां से आपको इसको डाउन्लोड कर लेना है यह दे सकते हैं यह दे सकते हैं यह करीवन 800 MB की तो सबसे पहले तो इसको डाउन्लोड कर लें नावन्लोड करने कबाद अगर आपके पीसिए में विन्टू 10 है तो कहते हैं आपको Antivirus को आफ कर देना है अगर Windows 7 है तो कोई प्रॉल्म नहीं है और विन्टू 10 है तो रियल टाइम प्रोटेक्शन को कर देना है और इसको आ से हम वी वो ओपो, MI, किसी भी कंबनी की फोन को अनलोक कर सकते हैं, फोन के अंदर सौफ्टेया कर सकते हैं, यह काफी यूजफुल टूल होने वाला है, और आपकी PC में टूल चलाने में कोई प्रॉल्म आ रहे हैं, आप कमेंट करके बादा सकते हैं, देख सकते हैं, जब तक फॉर्वर्ड कर देते हैं, और देखिए हमारा टूल एक्स्ट्रेक्ट हो चुका है, एक्स्ट्रेक्ट होने बाद इस परकार का फोन्डर आ जाएगा, BMB वर्जन 35, इसको करते हैं, इसको करते हैं, और देख सकते हैं, यहाँ पर हमें काफी सारी फैल्स मिल लहीं है, इसी क यहाँ पर ओपो दिया, इंफिनिक्स दिया है, भीवो दिया हुआ है, माई दिया हुआ है, हवाई दिया हुआ है, सैमसेंग, कॉलकॉम अनलोग, मीडिया टेक अनलोग, फ्लेश रॉम, और दे सकते हैं, साथ में USB ड्राइवर भी दिय हुए, आप PC अगर 64 bit का है, तो आप इसके बाद चली, देख सकते हैं, काफी option दिये, तो हम सबसे पहले, ओपो में आकर चेक करते हैं, ओपो में आने कबाद दे सकते हैं, अब हमें काफी सारे model मिल जाते हैं, यह वारा से लेके, A93, 94, 95 यह दे सकते हैं, latest model है, इसके बाद हमें OPPO Reno 3, 4, 5, 6 तक मिल जाते हैं, Realme के भी काफी model मिल जाते हैं, देख सकते हैं, इस tool में किते सारे model हैं, और इसके बाद देख सकते हैं, आप चलो, example के लिए हम ले ले लेते हैं, OPPO Reno 6 को, और इसमें हम देख सकते हैं, unlock sim कर सकते हैं, bootloader unlock कर सकते हैं, और security में, यहाँ पर हम erase, frp plus factory reset, पन्तब pattern lock को unlock कर सकते हैं, इसके बाद inflex में चलते हैं, inflex में भी हमें काफी model मिल जाते हैं, और बागी सब same है, किसी model को select करना है, lock खोलना है तो save format पर कीजिए, frp अटाना तो area frp पर, और यहाँ पर देख सकते है, area frp factory reset, और आपके phone में save format काम नहीं करता है, तो आप यहाल option select कर सकते हैं, इसक देख सकते हैं, हमें Vivo में भी काफी model मिल जाते हैं, देख सकते हैं, इसमें latest model Vivo Y21, 521 5G तो चलिए, model एक phone को ले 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 से हैं, example के लिए, यहाँ पर हम select रहते हैं, Vivo Y21 5G, इसके बाद देख सकते हैं, आप आ रहा है, save format और erase frb, और erase frb plus factor नहीं चलिए, आपको lock और frp द मिल जाते हैं, और बागी सब कुछ यहाँ थोड़ा अलग है, यहाँ पर देख सकते हैं, media tag लिखा हुगा, इसमें हम repair IMEI कर सकते हैं, motor load unlock कर सकते हैं, pattern lock कर सकते हैं, और frb को भी unlock कर सकते हैं, इसके बाद देख सकते हैं, इसमें एक और option दिया हुगा है, solid यह पता नहीं क् क्या option दिये गए है, आप यहाँ पर आप इसको open करके try कर लेने बहर, और मुझे भी comment करके बताने क्या option है, इसके बाद चलते हैं, हवाई में सबसे ज़्यादा use होता है, frp के लिए, जैसे कि देख सकते हैं हमारे पास, हवाई honor 7S mobile है, इनकी mobile में frp unlock करने में काफी problem आती ह तो इसमें दे सकते हैं, आपको option मिल जाता है, area frp plus factory set, आपको modern select नना, इसके पर tick लगाना और restart कर देना है, और phone को connect कर देना है, यह tool काफी usable होने वाला है, चलिए यहाँ पर यह driver आप इंस्टॉल कर देना है, सेंसेंग में आते हैं, सेंसेंग में आना, सेंसेंग में आना, तो आप button से भी unlock कर सकते हैं, इसके अदर से frp unlock कर सकते हैं, आई में repair कर सकते हैं, samsung mtp enable कर सकते हैं, और देख सकते हैं, आप ए copy option दिए गए है, test point के through भी दिए गए है, samsung remove frp adb भी दिए होगा है, और देख सकते हैं, यहाँ पर सबसे important रहता है, media attack के लिए use usb driver, और नहीं उन फोनों में software कर सकते हैं, इस driver के में जाद से आप उन फोनों को unlock कर सकते हैं, इसके बाद देख सकते हैं, आप दिया गया है, callcom unlock, callcom unlock में देख सकते हैं, कलक से यह दिया हुआ है, इसको भी try करेंगे, पहले media attack को try करते है, media attack में हमको save format, erase frp, buo bypass, buo frp, buo enable bro mode, xyz, यहाँ पर option मिल जाते हैं, आप tool को install करने बाद यहाँ पर देख सकते हैं, इसके आद में flashroom मिल जाता है, इसमें हम phone को flash कर सकते हैं, देख सकते हैं यहां पर आ रहा है फ्लेश रोम फोल्डर और देख सकते हैं इसके मतलब से हम स्कैटर फाइल को कर सकते हैं देख सकते हैं यह सब मीडिया टेक में होगा इसके फिर से चलते हैं कॉलकॉम अनलोक की तरफ से और यहां देख सकते हैं एक अलग से टूल दिया गया है बीम्ब कॉल को वर्जन थाट यो नलोग इसमें आप क्या कर सकते हैं फेक्रिë एंलोक कर सकते हैं राइट-साइड में देख सकते हैं यह ओपो दिया गया बीव से इंतिंग दीव उनलोक भी वेख़ुंप केजी आईमि ऐय और तरह करते हैं और यहां कुछ नहीं हो रहा च देख सकते हैं यह OPPO पर ही सिलेक्ट है यह पर OPPO A30, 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 A73, A74795, F17, F19 काफी model दी हुगई है इसके बाद दे सकते हैं आप Bivo में भी काफी model दी गई है B5, B7, Bivo Y73 भी दिया हुगा इसमें देख सकते हैं नया वाला यह टूल काफी यूजफल होने वाला है इसके बाद सामी में देख लेते हैं सामी भी काफी option दी गई है सेमसेंग कॉलकॉम में क्या है सेमसेंग कॉलकॉम में आप कुछ कॉलकॉम के model सेमसेंग में FR भी बाइपास कर सकते हैं उनकी और बाकी आप खुद इस टूल को इस्टॉल कर निवा देख सकते हैं इसमें क्या क्या option है चले टूल को क्लोज करते हैं और इससे कोई सबाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्स पर वाचिंग